राष्ट्रीय जनता दल पंद्रह हजार लोगों के खाने का इंतजाम करती है और लगभग 50 क्विंटल दही राबड़ी आवास पर पहुंच रहा होता है तथा लालू प्रसाद यादव के हनुमान कहे जाने वाले भोला यादव खुद बता रहे हैं कि 35 क्विंटल चूड़ा तो राबड़ी आवास में लाया जा चुका है, लेकिन इतना इंतजाम होने के बाद सिर्फ कुछ घंटे पहले एक ऐसी खबर आती है कि तेजस्वी यादव भावुक हो जाते हैं और लालू प्रसाद यादव अपने बड़े भाई को याद करते हुए वे भी भावुक हो जाते हैं तथा इसके बाद राष्ट्रीय जनता दल फैसला लेती है कि चूड़ा और दही के इस बड़े भोज को स्थगित कर दिया जाएगा। शरद यादव के बारे में दुखद खबर तेजस्वी यादव तक पहुंचती है और इधर राजधानी पटना में तेजस्वी यादव अपने घर पर पंद्रह हजार लोगों के खाने का इंतजाम करवा रहे थे और पूरा इंतजाम लगभग पूरा हो चुका था, लेकिन अचानक तेजस्वी यादव के सामने शरद यादव का चेहरा आता है और फिर राष्ट्रीय जनता दल कई सालों के बाद होने वाले इस बड़े भोज का आयोजन स्थगित कर देती है। एक बात समझ लीजिए कि सिर्फ लालू यादव नहीं बल्कि तेजस्वी यादव की मां राबड़ी देवी और खुद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के लिए शरद यादव अपने परिवार के सदस्य जैसे थे। और इसका सबसे बड़ा कारण था कि शरद यादव राजनीति के कारण अक्सर इन्हीं लोगों के बीच में रहे और आज उसी रिश्ते का परिणाम है कि शरद यादव के जाने पर पटना में तेजस्वी यादव भावुक हैं और कई वर्षों के बाद होने वाले इस बड़े भोज को स्थगित कर दिया गया। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। कई वर्षों के बाद राष्ट्रीय जनता दल दही और चूड़ा के भोज का आयोजन करवा रही थी तथा राजद का खेमा बड़ा खुश था कि इस बार भोज होकर ही रहेगा और बाकायदा राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से भोला यादव आकर खुद बता रहे थे कि लगभग 40 क्विंटल दही का ऑर्डर तो दिया जा चुका है और इतना दही राबड़ी आवास में पहुंच रहा है, लेकिन इतने दही में भी नहीं हो पाएगा और राजद के इस भोज में कम से कम 50 क्विंटल दही लगना ही लगना है। अब जाहिर सी बात है कि अगर 15,000 लोगों का भोज कराना है तो इसके लिए व्यापक रूप से तैयारी करनी होगी। और आप इस बात को समझने की कोशिश करिए कि राष्ट्रीय जनता दल का जब कोई भोज होता है तब वहां पर केवल वीआईपी नेता, विधायक, मंत्री आकर भोज में शामिल नहीं होते, बल्कि राष्ट्रीय जनता दल के भोज में आम कार्यकर्ता पहुंचकर भी खाना खाते हैं। और इस बार के भोज में भी पूरी व्यवस्था थी कि राष्ट्रीय जनता दल का आम कार्यकर्ता वहां पर जाकर खाना खाएगा, लेकिन अचानक तेजस्वी यादव को शरद यादव के बारे में जानकारी मिलती है और उसके बाद तेजस्वी यादव भावुक हो जाते हैं। उधर लालू प्रसाद यादव शरद यादव को अपना बड़ा भाई बताते हुए याद कर रहे हैं और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक भावुक हैं और नरेंद्र मोदी भी शरद यादव को याद कर रहे हैं। तथा इसके बाद इधर पटना में जो बड़ा भोज अब मात्र कुछ घंटे के बाद होना था, उस भोज को स्थगित करने का बड़ा फैसला लिया गया। मतलब कि एक प्रकार से शरद यादव के दुनिया से विदा लेने का तेजस्वी यादव और राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं को इतना दुख है कि उन्होंने कई वर्षों के बाद होने वाले इस भोज को स्थगित कर दिया है और एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि शरद यादव को याद करके वे श्रद्धांजलि दे रहे हैं। इधर राष्ट्रीय जनता दल तो इस तैयारी में थी कि भले ही पंद्रह हजार लोगों का इंतजाम हो रहा है, लेकिन अगर पच्चीस हजार कार्यकर्ता भी वहां पर पहुंच जाएंगे फिर भी किसी प्रकार की कोई कमी नहीं होगी और हर व्यक्ति को खाना खिलाया ही जाएगा, मतलब कि दही चूड़ा खिलाया ही जाएगा। इधर अगर हम जनता दल यूनाइटेड की बात करें तो जदयू की तरफ से भी पच्चीस हजार लोगों को खिलाने का इंतजाम किया जा रहा है और अब तक जदयू की तरफ से भोज को लेकर कोई और जानकारी नहीं दी गई है। मेरा मतलब कि शरद यादव के दुनिया से विदा होने के बाद क्या जदयू का भोज होगा या नहीं होगा, इसको लेकर कोई नई जानकारी नहीं है। मतलब कि अब तक जदयू का भोज होना तय है, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल ने अपना भोज स्थगित कर दिया है। फिलहाल राष्ट्रीय जनता दल के नेता समाजवादी नेताओं में बड़ा कद रखने वाले शरद यादव को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं और सिर्फ समाजवादी नेता नहीं बल्कि पूरा देश उनको याद कर रहा है। देश के प्रधानमंत्री से लेकर के तमाम जो देश के बड़ी हस्तियां हैं वो शरद यादव को याद कर रही हैं कि कैसे शरद यादव एक समय पर उनके इर्द गिर्द या बिहार की राजनीति की वो धुरी हुआ करते थे। बिहार की राजनीति और केंद्र की राजनीति को जोड़ने वाले शरद यादव एक प्रकार से सेंटर हुआ करते थे। मतलब कि राज्य को केंद्र की राजनीति से शरद यादव काफी हद तक जोड़ते थे। बाकी शरद यादव को आज पूरा देश याद कर रहा है। आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बाकी वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।